हिमाचल प्रदेश में कोरोना संक्रमण के फैलते ही जहाँ एक ओर जिला प्रशासन तथा सरकार के हाथ खड़े हो चुके हैं, वहीं दूसरी ओर राष्ट्रवादी कांग्रेस हिमाचल प्रदेश के अध्यक्ष रविंदर सिंह डोगरा लोगों के लिए कोरोना बचाव के लिए उम्मीद की किरण बने हुए हैं। इस महामारी के दौर में हिमाचल के मंत्री या हिमाचल का छोकरा या हिमाचल का कोई नेता नहीं, बल्कि हिमाचल का बेटा रविंदर सिंह डोगरा लोगों के लिए संजीवनी बनकर आए हैं। यही कारण है कि उनके चर्चे दूर दूर तक हैं और इस बार जिला हमीरपुर के इस कोरोना योद्धा को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के गृह जिला मंडी के लोगों ने याद किया तो मंगलवार सुबह ही रविंदर सिंह डोगरा मंडी ज़िले की धर्मपुर विधानसभा के अंतर्गत आने वाली तनिहार पंचायत के नलियाना गाँव में सैनिटाइजेशन के लिए पहुँच गए, जहाँ पर एक ही गाँव के पाँच पॉजिटिव केस आए हैं।
मंडी जिले की धर्मपुर विधानसभा के तनिहार पंचायत में आए हैं और यहाँ पे नलियाना गाँव के अंदर पाँच पॉजिटिव केस आए थे, जिसके बाद गाँव के कुछ शिक्षकों ने और आम जनता ने हमें फ़ोन करके आग्रह किया था कि सैनिटाइजेशन के लिए गाँव में आया जाए। तो आज हमने पूरे गाँव को सैनिटाइज़ किया है। इससे पहले भी पिछले साल इसी पंचायत के यून गलू के अंदर 20 केस आए थे, तब भी हमने यहाँ पे सैनिटाइज़ किया था। उस टाइम ग्राम पंचायत प्रभास जी ने हमें बुलाया था और आज आम जनता ने हमें बुलाया है।
ब्यूरो प्रमुख सुरेंद्र कटोच की रिपोर्ट।